हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है targetpur में। हम लोग खोरठा निबंध पढ़ रहे थे और जो छठा निबंध है प्रेमचंद एक साहित्यिक सामाजिक सैर सेरेस्तायं योगदान, इस निबंध को पढ़ लिए। आज इसका क्वेश्चन आंसर देखेंगे कि यदि आप targetpur एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग टारगेटपुर एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें। इस एप्लीकेशन में JSSC CGL और एक्साइज कांस्टेबल के लिए कंप्लीट खोरठा का वीडियो लेक्चर मिल जाएगा। JSSC CGL का जो सिलेबस है खोरठा भाषा का, उसके अकॉर्डिंग इस एप्लीकेशन में चैप्टर वाइज टेस्ट उपलब्ध है। जैसे छाहर कहानी संग्रह में 10 कहानी है तो दसों का अलग अलग टेस्ट इसमें मिल जाएगा। साथ ही फुल लेंथ टेस्ट यानी कि 100 क्वेश्चन का भी टेस्ट इसमें उपलब्ध है। साथ ही झारखंड जीके का नोट्स, computer का नोट्स और पेपर 3 JSSC CGL का जो पेपर 3 है यानी कि जीएस पेपर, जीएस पेपर में 150 क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो 150 क्वेश्चन का टेस्ट सीरीज भी इस एप्लीकेशन में जारी है। यदि आप टारगेटपुर एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए तो जरूर डाउनलोड कर लें। किसी भी तरह का समस्या हो तो इस नंबर पर आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चन आंसर। देखिए पहला क्वेश्चन है, प्रेमचंद कौन भाषा साहित्यिक साहित्यकार लागे? प्रेमचंद किस भाषा के साहित्यकार हैं? तो याद रखना है हिंदी और उर्दू। किस भाषा के? हिंदी और उर्दू भाषा के। आगे देखिए, प्रेमचंद के साहित्यिक कालखंड कब ले कब तक है? प्रेमचंद जी का जो साहित्य का कालखंड है कब से कब तक है? तो याद रखना है कि 1901 से लेकर 1936, 1901 से लेकर 1936। देखिए एकर में कौन सही है, इनमें से कौन सही है बताना है। प्रेमचंद के जन्म 1980 ईस्वी में भेल रहत, सही है। प्रेमचंद के जन्म बनारस के लमही गांव में भेल रहत, ये भी सही है। प्रेमचंद के असली, असली नाम धनपत रहे, ये भी सही है। तो इनमें से सभी, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। आगे देखते हैं, प्रेमचंद आपन 56 बछरक जिंदगी मध्य के बछर तक अपन रचना काम करते रहला। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेमचंद जी अपने 56 वर्ष की आयु के मध्य में कितने साल तक रचना का काम करते रहे? तो इसका आंसर हो जाएगा 30 बछर, तीस ब-, 30 साल तक लिखते रहे। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए प्रेमचंद अपन 30 बछर के रचना में, प्रेमचंद जी अपना 30 साल के रचना के दौरान मोटा मोटी कते कहानी लिख ले रहा, कितना कहानी लिखे? तो याद रखना है मोटा मोटी मतलब लगभग 300 कहानी लिखे। आगे देख देखिए 1936 ईस्वी में भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के अध्यक्ष के रहत। भारतीय प्रगतिशील लेखक संघ के जो अध्यक्ष थे प्रेमचंद, याद रखना है इसका आंसर हो जाएगा प्रेमचंद। भारत कैसन देश रे, भारत कैसा देश है? तो याद रखना है गांव डीह का देश, गांव डीह का देश है।
भारत में के भारत में के प्रतिशत आदमी गांव में बसे, के प्रतिशत आदमी गांव में बसे तो साढ़े पचहत्तर प्रतिशत। देखिए यहाँ पर पचहत्तर सेवेंटी फाइव इस तरह लिखा गया है, एग्जाम में इस तरह नहीं लिखा जाएगा, एग्जाम में इस तरह लिखा जाएगा। देखिए इस तरह, इसे सेवेंटी फाइव बोलते हैं हिंदी में। प्रेमचंद जी अपने जिंदगी के के बछर गांव में बितौला? प्रेमचंद जी अपने जिंदगी का कितना साल गांव में बिताई? तो याद रखना है कि सात साल, उन्नीस सौ सात से लेकर उन्नीस सौ चौदह तक। इसका आंसर हो जाएगा सात बछर। प्रेमचंद जी कौन बछर में मराठी लेखक के इंटरव्यू डेल हलथी? क्वेश्चन कर रहा है कि प्रेमचंद कौन साल, किस ईयर में मराठी लेखक के इंटरव्यू दिए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतीस में। देखिए प्रेमचंद साहित्य के केगो खंड है बांटल जाय पारे। प्रेमचंद के जो साहित्य है कितने खंडों में बांटा जा सकता है? तो तीन खंडों में। कौन कौन, आगे हम लोग देखते हैं। देखिए तीन खंडों में पहला जो खंड है और एक कथा, और एक कथा उन्नीस सौ सात से उन्नीस सौ सात से उन्नीस सौ बीस, मांझा मांझी यानी कि मध्यकाल में उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ तीस, और पुथना, पुथना मतलब आधुनिक उन्नीस सौ तीस से लेकर उन्नीस सौ छत्तीस, तीन खंड में बाट-, बांटा गया है। देखिए प्रेमचंद के कौन खंड में, प्रेमचंद के किस खंड में सबले बेसी सबसे अधिक माया घुरा, माया घुरा मतलब हृदय परिवर्तन पावा है। तो याद रखना है कि और एक कथा, और एक कथा में सबसे ज्यादा हृदय परिवर्तन का बात किया गया है। देखिए और एक कथा, प्रेमचंद जी के साहित्य को तीन खंडों में बांटा गया है, तो और एक कथा उन्नीस सौ सात से लेकर उन्नीस सौ बीस तक चला। तो और एक कथा के मध्य में प्रेमचंद उखरवल साहित्य यानी कि प्रेमचंद, प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा हुआ साहित्य कौन कौन है? बड़े घर की बेटी, सोत, पंच परमेश्वर, नमक का दरोगा, रानी सरंधा, मर्यादा की वेदी, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, आरो आरो, आरो आरो का मतलब ईटीसी। देखिए और एक कथा जो है, और एक कथा में इतिहास और जमींदार का कथा पाया जाता है। आगे हम लोग देखते हैं। देखिए मांझा मांझी, मांझा मांझी का जो टाइम पीरियड है उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस, याद रखना है उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस। उन्नीस सौ बीस से लेकर उन्नीस सौ तीस में प्रेमचंद उखरवल साहित्य, मांझा मांझी में जो प्रेमचंद जी के द्वारा लिखा गया साहित्य है, समर यात्रा, दुस्साहस, शतरंज के खिलाड़ी, मुक्ति मार्ग, वज्रपात, माता का हृदय, सवा सेर गेहूं, रंगभूमि, गबन, आरो आरो, आरो आरो मतलब ईटीसी। आगे हम लोग देखते हैं प्रेमचंद के कौन खंड में भारतीय आज़ादी लड़ाई के चर्चा टा बेसी पावे। प्रेमचंद जी के तीन खंड है साहित्य के, उनमें से किस खंड में भारत की आज़ादी का लड़ाई सबसे ज़्यादा दिखाया गया? तो याद रखना है मांझा मांझी में, यानी कि बीच बीच में। आगे हम लोग देखते हैं प्रेमचंद के कौन खंड में गांधी बाबा काम उखरवल गेले। प्रेमचंद जी के किस खंड में बा-, गांधी बाबा का काम उखरवल गेले? तो याद रखना इसका आंसर हो जाएगा मांझा मांझी।
आगे देखते हैं, पुथना समय यानी कि 1930 से 1936 पुथना समय प्रेमचंद को उखरवल साहित्य। पुथना समय में कौन कौन सा साहित्य है? पूस की रात, कफन, नशा, गोदान, मंगलसूत्र, अलग्यो अलगियोझा और आरो आरो। याद रखना है, पूस की रात, कफन, नशा, गोदान, मंगलसूत्र, अलगियोझा और ईटीसी। आगे हम लोग देखते हैं, प्रेमचंद के कौन खंडा में मोह टूट गेल रहीन और शुरू शुरू पहरे विश्वासु के टूटे कहानी कहल गेल है। क्वेश्चन कर रहा है कि प्रेमचंद जी के कोई किस खंड में मोह टूट गया और शुरू शुरू में, देखिए शुरू शुरू पहरे विश्वास के टूटे कहानी, शुरू शुरू में जिस प्रकार प्रेमचंद जी को विश्वास था हृदय परिवर्तन का, आगे चल के टूट गया। तो यानी पुथना काल में, पुथना काल यानी कि 1930 से लेकर 1936 में जो प्रेमचंद जी का विश्वास है टूट गया, मोह टूट गया। देखिए प्रेमचंद और उनका युग नामक रचना के लिखत। क्वेश्चन कर रहा है कि प्रेमचंद और उनका युग इस रचना को किसने लिखा है? तो याद रखना है इस रचना को रामविलास शर्मा ने लिखा। देखिए प्रेमचंद जी शुरू शुरू, प्रेमचंद जी के शुरू शुरू कहानियों के गोश, कहानी संग्रह के की नाम लागे। शुरू शुरू में जो कहानी लिखे उस कहानी संग्रह का क्या नाम है? तो याद रखना है सोझे वतन। क्या हो जाएगा? सोझे वतन। सोझे वतन कहानी गोछ में की उखरोल गेल है? सोझे वतन कहानी संग्रह में क्या उखाड़ा गया यानी कि क्या लिखा गया? तो स्वतंत्रता के, याद रखना है क्या लिखा गया? फ्रीडम, स्वतंत्रता के। आगे हम लोग देखते हैं, केकर खातिर जिंदगी की स्वनिष्ठा त्याग देना जिंदगी का असली माने। किसके लिए जिंदगी का सब कुछ त्याग देना ही जिंदगी का असली मतलब है? तो इसका आंसर हो जाएगा स्वतंत्रता खातिर, यानी कि फ्रीडम के लिए, स्वतंत्रता के लिए। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए कौन किताब के अंग्रेज सरकार होली जला दी? किस किताब को अंग्रेज सरकार होली जला देती? इसका आंसर हो जाएगा सोजे वतन। आगे हम लोग देखते हैं, ये के कहले रही कहानी में इस लाइन को किसने कहा? खैर मनाओ कि मुगल सल्तनत में नहीं हो वरना हाथ काट लिए जाते तुम्हारे। तो ये के कहले रे? देखिए हमीरपुर अंग्रेज कलेक्टर, हमीरपुर कहाँ है? हमीरपुर है उत्तर प्रदेश में, तो हमीरपुर के अंग्रेज कलेक्टर ने ऐसा कहा था। देखिए नमक के दरोगा कहानी के नायक के रहे, तो इस कहानी में क्या बताएं, एक बंसीधर और अलोपदीन था, तो नायक बंसीधर और खलनायक का बात करें तो अलोपदीन। इसका आंसर हो जाएगा अलोपदीन। नमक के दरोगा कहानी के खलनायक के रहे अलोपदीन। देखिए अलोपदीन के टका घूस दिए खोजे, अलोपदीन है बंसीधर को कितना रुपया घूस देना चाहता? देखिए 1 लाख रुपया, कितना? 1 लाख रुपया, लेकिन घूस नहीं लिया था। देखिए क्वेश्चन है अलोपदीन के रहे, अलोपदीन कौन था? तो अलोपदीन कौन था?
बड़का ठेकेदार था और नमक का कारोबारी। बड़का ठेकेदार और नमक का कारोबारी। बंसीधर कैसन रही? देखिए बंसीधर किस प्रकार का था? तो याद रखना है ईमानदार था। किस प्रकार था? ईमानदार व्यक्ति था। नमक के दरोगा कहानी में अदालत केकरा बेइज्जत रिहा कर दे है? नमक के दरोगा कहानी में अदालत किसको बेइज्जत बरी कर देता है? तो अलोपदीन को। किसको? अलोपदीन को। के हृदय परिवर्तन पर जोर देहल थी। हृदय परिवर्तन यानी कि हृदय परिवर्तन, तो किसने जोर दे, के जोर देहल थी? तो महात्मा गांधी। महात्मा गांधी अहिंसा के पुजारी थे, तो हृदय परिवर्तन पर ज्यादा बल देते थे। अलोपदीन केकरा अपन मैनेजर बहाल कर दे। जैसे ही बंसीधर को नौकरी से निकाला जाता है तो अलोपदीन को दया आता है कि इतना ईमानदार व्यक्ति मेरे कारण नौकरी से निकाला गया, तो जो अलोपदीन है, अलोपदीन बंसीधर को अपना मैनेजर बहाल कर देता है। देखिए नमक का दरोगा कहानी में कौन भाव उखरवल गया है? नमक के दरोगा कहानी में किस भाव को दर्शाया गया है? तो बेकारे के ऊपर बेस के जीत संभव, यानी कि खराब के ऊपर अच्छाई का विजय संभव है। आगे देखते हैं। देखिए प्रेमचंद के अनुसार जमींदार का जमीन किसके पास आ जाएगा? तो प्रेमचंद के अनुसार यदि हृदय परिवर्तन हो जाएगा तो जो जमींदार के पास जमीन है किसानों के पास आ जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा किसान के पास। महात्मा गांधी जी के अनुसार हृदय परिवर्तन किस प्रकार होना चाहिए? देखिए कहानी में कहीं कहीं हिंदी भी लिखा गया है। महात्मा गांधी जी के अनुसार, महात्मा गांधी जी के अनुसार किसी का हृदय परिवर्तन किस प्रकार होना चाहिए? तो प्रेम से। किससे? प्रेम से। सोवियत रूस का उलगुलान कौन ईस्वी में भेल रहा था? सोवियत रूस में उलगुलान कब हुआ था? 1917-1918 में। याद रखना है 1917-18 में। प्रेमाश्रम उपन्यास कौन ईस्वी के मांझा मांझी लिखल गेल है? याद रखना है प्रेमाश्रम जो लिखा गया है 1918 से 1919 के बीच में। प्रेमाश्रम उपन्यास में मुख्य पात्र के रहे? प्रेमाश्रम उपन्यास में जो मुख्य पात्र है प्रेम शंकर का, याद रखना है प्रेम शंकर का। केकरा पैसा कौड़ी से, देखिए ककरा पैसा कौड़ी से कम महत्व दे देल जाए है? किसको पैसा कौड़ी से कम महत्व दिया जाता है? आदमी को। निबंध को अच्छी तरह से पढ़िएगा तो बताया गया है कि आदमी ही पैसा को बनाता है, लेकिन पैसा के तुलना में आदमी का महत्व कम है। आगे हम लोग देखते हैं रंगभूमि उपन्यास एक नायक के रहत। रंगभूमि उपन्यास के जो नायक है महेंद्र है। कौन है? इसका आंसर हो जाएगा महेंद्र। आगे देखते हैं रंगभूमि उपन्यास नायक राजा महेंद्र के अनुसार जनवाद और साम्यवाद के केकर से बेर है। क्वेश्चन कर रहा है कि जो रंगभूमि उपन्यास के नायक है राजा महेंद्र है। कौन है? राजा महेंद्र। उसके अनुसार जनवाद और साम्यवाद के केकर से बेर है? तो याद रखना है कि जन जनवाद और साम्यवाद का जो बेर है संपत्ति से है। देखिए धर्म का अष्टम मनुष्य का भय है, ये जो बात है किस उपन्यास में लिखा गया है?
ये जो बात है रंगभूमि उपन्यास में लिखा गया है, लेकिन क्वेश्चन यहाँ कुछ और है। रंगभूमि उपन्यास के कौन पृष्ठ लिखल गया है, किस पृष्ठ में लिखा गया है, पृष्ठ संख्या भी दिया है निबंध में, इसलिए ऐसा क्वेश्चन यहाँ पर शामिल कर दिए हैं। तो रंगभूमि के उपन्यास में एक वाक्य है, धर्म का स्तंभ मनुष्य का भय है। ये जो लिखा गया है रंगभूमि उपन्यास का 60वां पेज में, किस पेज में, 60 नंबर का पेज में। सावा सेर गेहूं कहानी में एक सोझा साझा किसान के रहत, तो सावा सेर कहानी में एक सोझा साझा किसान शंकर रहत, शंकर था। आगे हम लोग देखते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि शंकर केकर घर से, शंकर किसके घर से साधु मर्यादा करे लागे। एक साधु था, उसका मर्यादा करने के लिए किसके घर से सावा सेर गेहूं पैसा मांग लाने है, किसके घर से पैसा मांग के लाता है, तो याद रखना है गाँव एक पांडे घर से। किसके घर से, गाँव एक पांडे घर से। पांडे जी, देखिए पांडे जी साल भर में के बरी खलिहानी ले हत। क्वेश्चन कर रहा है कि जो पांडे जी है एक साल में कितना खरिहानी लेते हैं। खरिहानी क्या है आप लोग को कहानी में बताएं, यानी कि निबंध में बताए हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए दो बेर, कब कब, एक खरीफ फसल और एक रबी फसल घड़ी। जब खरीफ फसल होता है उसके बाद और रबी फसल होता है उसके बाद दो बार खरिहानी लेते हैं। शंकर, शंकर जो है पांडे जी के खरिहानी में के पसेरी गहूम देल हले। पांडे जी जब खर-, खरिहानी लेने आते हैं तो कितना गहूम देते हैं, तो एक पसेरी। कितना, एक पसेरी। देखिए यहाँ पर याद रखिएगा कि शंकर जो है एक पसेरी खलिहानी देते हैं, लेकिन पांडे जी से तो उधार लिए थे, पैसा लिए थे, कितना, सवा सेर गेहूँ। तो उसके बदले में जो शंकर है चैत में, यानी कि चैत महीना में डेढ़ पसेरी गेहूँ मने सात आठ सेर देहल थी। शंकर को लगा कि हम पांडे जी को कैसे कहें कि आपसे जो पैसा लिए वो गेहूँ ले लीजिए, तो इसलिए शंकर अपने मन से एक पसेरी के जगह डेढ़ पसेरी गेहूँ देने लगे। आगे हम लोग देखते हैं शंकर किसान से की भे गलत। शंकर जो है किसान से क्या बन गया, मजदूर बन गया, यानी कि मजदूर। देखिए पांडे जी जब मंगवा पांडे से महाजन भे गल, पांडे जी जब मंगवा पांडे यानी कि घर घर जाके मांगते थे तो मंगवा पांडे से महाजन बन गए, तब शंकर से कते गहूम बाकी के बात कहले रह। तो शंकर से कितना गहूम बाकी का बात कहे, तो याद रखना साढ़े पाँच मन। कितना बाकी, साढ़े पाँच मन उस पर कर्जा कर दिए। आगे हम लोग देखते हैं पांडे जी के गहूम के बदले की मांग, की मांग कर ले रहा था। देखिए पांडे जी है गेहूं के बदले क्या मांगे, तो याद रखना है तीन रुपया सैकड़ा सूद, मतलब तीन परसेंट सूद मांगे, तीन रुपया सैकड़ा।
आगे हम लोग देखते हैं, शंकर के मोरे पहर तक ओकर माथा पांडे जी के के रुपया चघले रह। शंकर जब मरने का समय आ गया तब तो पर भी पांडे जी का 120 रुपया उसके माथा में चघले, यानी कि उसके माथे में एक कर्जा के स्वरूप, कर्जा के जैसा था। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए प्रेमचंद जी कहानी उपन्यास, प्रेमचंद जी का जो भी कहानी उपन्यास है उसमें समाज के चुसवैया के रहत। समाज के चुसवैया मतलब समाज को चूसने वाला कौन था? तो याद रखना कि ठाकुर था, बनिया था, सरकारी कर्मचारी था, जमींदार था, तहसीलदार था, इनमें से सभी। इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। देखिए प्रेमचंद जी कहानी उपन्यास कौन दौर में हृदय परिवर्तन नहीं करे पारे? प्रेमचंद जी किस दौर में हृदय परिवर्तन नहीं कर पाए? तो तेसर का यानी कि पुथना काल में। आगे देखते हैं, देखिए बामन के विरोधी लेखक केकरा कहल गेलै? बामन के विरोधी लेखक किसको कहा गया? तो प्रेमचंद जी। याद रखना है प्रेमचंद जी को बामन विरोधी कहा गया है। एकर में कौन कहानी प्रेमचंद जी पुथना काल की कहानी लागी? इनमें से किस कहानी, इनमें से कौन सा कहानी प्रेमचंद जी का पुथना काल का कहानी है? तो याद रखना है कफन। इनमें से कौन सा कहानी? कफन जो है पुथना काल का कहानी है। माधव और घीसू कौन कहानी के पात्र लागे? माधव और घीसू है किस कहानी का पात्र? कफन कहानी का। देखिए कौन कहानी से, किस कहानी से प्रेमचंद जी समाज पसरा, समाज ही पसरा, समाज में जो पसरा है ई घिनघोनिया शोषण, शोषने की नीति, समाज में जो शोषण का नीति पसरा है उससे पर्दा उघार कर। देखिए नीति के, शोषने की नीति के पर्दा उघार कर मतलब पर्दा हटा देते हैं। तो किस कहानी के माध्यम से? याद रखना है कफन। इसका आंसर हो जाएगा कफन कहानी से प्रेमचंद जी समाज हे पसरल ई घिनघोनिया शोषने नीति के पर्दा उघ-, पर्दा उघार कर हत। आगे देखते हैं, घीसू और माधव कैसन आदमी रहत? घीसू और माधव कैसा था? बेईमान था, निर्लज था और कामचोर था। एकर में सौ, इसका आंसर हो जाएगा एकर में सौ। देखिए कफन कहानी में एक पात्र है घीसू, एक पात्र है माधव और एक और पात्र है वीचा खान। याद रखिएगा वीचा खान। पूस की रात कहानी में धरती माई के बेटा ककरा कहल गेल? पूस की रात कहानी में धरती माँ का बेटा किसे कहा गया है? किसान को। आगे देखते हैं, हल्कू कौन कहानी के पात्र लागे? हल्कू किस कहानी का पात्र है? पूस की रात। देखिए पूस की रात कहानी में के नीलगाय गुलिन से चरित उजरित अपन खेती के देखी के खुश भेजा है। क्वेश्चन कह रहा है कि पूस की रात कहानी में इनमें से कौन नीलगाय के द्वारा खेत चर जाने के बाद भी खुश हो जाता है? तो हल्कू, हल्कू खुश हो जाता है क्योंकि देखिए पूस की रात, पूस की रात यानी कि पूस बहुत बहुत ही ठंडा का महीना होता है। पूस में कप, कनकनी वाला ठंडा होता है और हल्कू को खेत में सोना पड़ता था। जब नीलगाय के द्वारा खेत चर, चर गया तो हल्कू को सोना नहीं पड़ेगा। तो यही बात को लेकर जो हल्कू है खुश हो जाता है।
कौन कहानी, देखिए कौन कहानी है जकर में किसान से मजदूर बने और खेती बाड़ी से किसान के ठाव टूटे कहानी है? इनमें से किस कहानी में किसान से मजदूर बनने और खेती बाड़ी से किसान का जो मोह माया है टूटने का कहानी है? तो याद रखना है पूस की रात में, पूस की रात। प्रेमचंद जी के जजका उपन्यास एकर में कौनटा है? प्रेमचंद जी का जो जजका उपन्यास है तो याद रखना है गोदान, बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यास है। देखिए गोदान उपन्यास से केकर कहानी है क्या? गोदान उपन्यास में किसका कहानी है? सामंतवादी और पूंजीवादी का। सामंतवादी मतलब जमींदार, सामंतवाद है, सामंतवाद यानी कि जमींदारी और पूंजीवाद दोनों का कहानी है। देखिए कौन उपन्यास में महाजने के जाले बाझल किसान के किसान से मजदूर बने जाए के कहानी है? अभी बताएं कि पूस की रात में भी ऐसा कहानी है, लेकिन उपन्यास का उपन्यास का जिक्र है तो रंगभूमि उपन्यास में याद रखना है, रंगभूमि उपन्यास में किसान के किसान से मजदूर बने बने कहानी है, यानी कि किसान से मजदूर बनने का कहानी रंगभूमि उपन्यास में भी है। की सिराय गेलिन, देखिए की सिराय गेलक मकिन निझाय गेलक नाय, इनमें से क्या सिरा गया, खत्म हो गया लेकिन पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। सिराय मतलब खत्म हो गया, लेकिन मकिन मतलब होता है लेकिन, निंझाय मतलब पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ। देखिए इसका आंसर हो जाएगा सामंतवाद यानी कि जमींदारी। सामंतवाद खत्म तो हो गया लेकिन पूरी तरह से नहीं खत्म हुआ है। ये गोदान समय, गोदान के समय में गाँव के जमींदार के कर्जा के दे रहा हलक। क्वेश्चन कर रहा है कि गोदान के समय में गांव के जमींदार को कर्जा कौन देता था? पूंजीवाद। पूंजीवाद मतलब जिसके पास पूंजी है, पैसा, वही तो कर्जा दे सकता है। भारत के गोट, भारत के मोटे केगो घराना गोट भारतीय संपत्ति के अपन हरकाय भोर ले ले। क्वेश्चन कर रहा है कि भारत में केगो घराना है, ऐसा केगो परिवार है जो पूरा भारत के संपत्ति अपन हरका, हरका मतलब बक्सा होता है, अपन हरका भोर ले ले। तो याद रखना है इसका आंसर हो जाएगा 10 से 12 परिवार। 10 से 12 ऐसे परिवार है जो पूरे भारत का संपत्ति अपने तिजोरी में रखा है। गोदान उपन्यास के नायक के रहे, तो इसका आंसर हो जाएगा होरी। कौन रहता है? होरी। देखिए आगे, गोदान कहानी नायक होरी के की इच्छा रही, तो होरी का जो इच्छा होता है गा, गाय पोसे, यानी कि एक गाय को पालने पोसने का इच्छा होता है। होरी के बहू के की नाम लागे? होरी के बहू का नाम धनिया, याद रखना है धनिया। देखिए आप सभी को बता दें, यदि निबंध अच्छी तरह से पढ़े हैं तो जो होरी है, होरी का इच्छा होता है गाय पाले, लेकिन इतना गरीब है कि गाय पाल नहीं पाता है। मरने के बाद उसको गाय दान करना पड़ता है, तो दान नहीं कर पाता, तो उसके बदले में 3 आना, कच्चा का अर्थ होता है पैसा, 3 आना पैसा ब्राह्मण को देती है कौन? धनिया। आगे देखते हैं, धनिया जो है, धनिया सुतरी काट के 3 आना राख ली हेली, सुतरी काट की, सूता काट के रखी थी। ये 66 में होरी अनुसार केगो दुबला करे एक मोटा होता है।
क्वेश्चन कर रहा है कि होरी के अनुसार कितना दुबला करके, करे मतलब कितना आदमी को पतला करके एक मोटा होता है। तो 100 आदमी जब पतला होगा तब एक आदमी मोटा होता है। पतला और मोटा का अर्थ होता है, मोटा मतलब जिसके पास पैसा है, पूंजीपति, और दुबला मतलब गरीब आदमी। आगे हम लोग देखते हैं के सब कुछ जानथू तकर बादो, कौन सब कुछ जानते हुए भी, तकर बादो मतलब उसके बाद भी डरपोकिया लेखे मतलब डरपोक के जैसा शोषणे के चक्की पिसात रहे है। क्वेश्चन कर रहा है कि कौन सब कुछ जानने के बाद भी डरपोक जैसा शोषण की चक्की में पीस रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा होरी। देखिए होरी के बेटा का नाम की हके? तो गोबर हके, याद रखिएगा। क्या नाम है? गोबर। आगे हम लोग देखते हैं, गांवे समायल शहर और शहरे समाइट गांवे चलती जन्मल समस्या के समाधान केकर में पावल जाए। क्वेश्चन कर रहा है कि गांवे समायल शहर, गांव जो है शहर में समा गया और शहरे समाइत गांवे और शहर जो है गांव में समा गया, इसके चलते जो समस्या उत्पन्न हो गया है किसमें पाया गया है? तो किसमें पाया गया है? तो गोदान में पाया गया है। याद रखना है कि गांव के चलते सब जन्मल समस्या के समाधान केकर में पावल जाए? तो गोदान में पावल जाए। प्रेमचंद जी कौन उपन्यास है आदर्श और यथार्थ के मांझे नाय फंसल? क्वेश्चन कर रहा है कि प्रेमचंद जी के कौन सा उपन्यास जो आदर्श और यथार्थ के मांझे मतलब उसके बीच में नहीं फंसा? याद रखना मंगलसूत्र। मंगलसूत्र उपन्यास के नायक के रहे? मंगलसूत्र उपन्यास के नायक याद रखना है देव कुमार। क्या होगा आंसर? देव कुमार। देखिए देव कुमार समाजे की पसरल देख के खिसिया जाए। देव कुमार समाज में क्या पसरल मतलब क्या फैला हुआ देख के खिसिया जाता है, गुस्सा जाता है। तो न्याय अन्याय क्या हो जाएगा? न्याय और अन्याय देखता है तो खिसिया जाता है। आगे हम लोग देखते हैं, देखिए प्रेमचंद जी अपन मृत्यु ठीक के हफ्ता पहले सभ्यता नामक निबंध लिखले हैं। तो सभ्यता नामक निबंध कितने हफ्ता पहले लिखे अपने मृत्यु से? तो याद रखना कि 3 हफ्ता पहले। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।